नमस्कार साथियों, आपका railway धाम पटना के ऑनलाइन पोर्टल में आपका एक बार स्वागत है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि यहाँ पे जो है railway धाम पटना में, पटना के ऑनलाइन पोर्टल से आप सबों के लिए ट्रेड का क्लास स्टार्ट लगाया गया है। उसी, उसी के दौरान हम सब आज जो डिस्कस करने वाले हैं, जैसे आप सभी जानते हैं railway एएलपी का आपका वैकेंसी आने वाला है, उसी को देखते हुए आज हम सब डिस्कस करने वाले हैं इलेक्ट्रीशियन ट्रेड। क्या करेंगे? इलेक्ट्रीशियन ट्रेड को वन बाय वन करके हम सब डिस्कस करेंगे। चलिए, ये है आपका, एम, railway धाम पटना ऑनलाइन पोर्टल। यहाँ से आपको देखिए आज जो हम सब डिस्कस करने वाले हैं ट्रेड, ट्रेड आज हम सब यहाँ से डिस्कस करेंगे। ट्रेड में भी क्या, इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रीशियन को हम सब डिस्कस करेंगे वन बाय वन करके देखते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, देखिए यहाँ से आपका जो है ये, ये सर को तो पहचानते ही होंगे जो आपको साइंस एंड टेक पढ़ाते हैं, जो बहुत ही फेमस सर हैं। चलिए उसके बाद आगे हम सब देखते हैं। उसके बाद आपका जो है देखिए एएलपी, एएलपी एंड टेक्नीशियन, जो कि इसका आपका वैकेंसी, अपकमिंग वैकेंसी आने वाला है, जो कि बहुत दिनों से नहीं आया है। 2018 में आपका वैकेंसी आया था, उसके बाद दोबारा नहीं आया है, तो आपका चांस है कि बहुत जल्द वो वैकेंसी आने वाला है। तो इसीलिए उसको देखते हुए जो हम सब अभी से लगे हुए हैं किसमें, इसमें इलेक्ट्रीशियन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट प्ले रोल करता है। इलेक्ट्रीशियन, उसी के सिलेबस को हम सिलसिलेवार ढंग से अच्छे तरीके से उसको फिनिश करने की कोशिश करेंगे। और आज का जो है टॉपिक वाइज उसका डिस्कशन करेंगे, किसका, इलेक्ट्रीशियन टॉपिक का। अब इसमें आगे हम सब देखते हैं, इसके बाद जो है आपका इसका क्राइटेरिया क्या है। जैसे एएलपी का अगर फॉर्म आ जाता है उसमें कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, इसका क्या आपका क्राइटेरिया होता है, उसके अनुसार अगर देखा जाए तो ये आपका जो है पार्ट बी में आता है। किस में आता है? पार्ट बी में आता है। ड्यूरेशन इसका क्या होता है? ड्यूरेशन की अगर हम बात करें 60 मिनट टाइम रहता है। उसमें आपको क्वेश्चन कितना है, इसमें आपको क्वेश्चन 65 क्वेश्चन रहेगा। कितना रहेगा? 65, सॉरी 75 क्वेश्चन आपका रहेगा। उसमें से क्वालिफाइंग मार्क्स जो आपको है 35 लाना नेसेसरी है। सपोज that आप इसमें दो सी, एक फर्स्ट सीबीटी होगा, सेकंड सीबीटी होगा। अगर इसमें आप क्वालिफाई करते हैं तो तब जा करके आपका जो है सेकंड पेपर चेक होगा, अदरवाइज आपको क्या किया जाएगा, आप फेल घोषित किया जाइएगा। जैसे उसके लिए जो है आपको thirty five, 35% मार्क लाना नेसेसरी है। 35 अगर हम बात करें 75 का 35%, ट्वेंटी थर्टी फाइव परसेंट, सेवेंटी, सेवेंटी फाइव का थर्टी फाइव परसेंट, तो अप्रॉक्स में आपका ट्वेंटी सेवन मार्क्स अचीव करना नेसेसरी है, जो कि बच्चा सब क्या करता है सीबीटी वन में लग जाता है, जो कि सीबीटी टू है वो छूट जाता है। अगर प्रीवियस ईयर का आप देखिएगा पिछले साल, तो ज़्यादातर बच्चा forty two, forty to thirty percent बच्चा जो ट्रेड ही पास नहीं कर पाया था, जिसके कारण उसका रिजल्ट नहीं बन पाया। इसीलिए डिफ़िकल्ट, इतना डिफ़िकल्ट बना दिया है, लेकिन इतना डिफ़िकल्ट है नहीं। इलेक्ट्रीशियन जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, अच्छे तरीके से समझेंगे, वन बाय वन करके समझेंगे। देखिए उसके लिए जो है this part is qualifying in nature, ये क्वालिफाई करना नेसेसरी है। Shall have question from the trade syllabus, जैसे किसी का इलेक्ट्रीशियन रहेगा तो इलेक्ट्रीशियन से, आगे किसी का मैकेनिकल रहेगा तो मैकेनिकल ट्रेड से। उसी तरह इसके लिए जो रिक्वायरमेंट है, आगे आपका डिप्लोमा होना चाहिए, डिग्री होना चाहिए, जो आईटीआई की है तो आईटीआई होना चाहिए। और अगर कोई टेन प्लस टू फिजिक्स और मैथ है तो वो उसके लिए भी आप ये आपका इलेक्ट्रीशियन सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए उसके बाद ये क्राइटेरिया दिया गया है। उसके बाद नेक्स्ट आगे हम सब देखते हैं। चलिए उसके बाद है इंजीनियरिंग होना चाहिए, डिसिप्लिन में डिप्लोमा या डिग्री, आईटीआई है तो वो भी होना चाहिए। जैसे देखिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग हो गया, कॉम्बिनेशन ऑफ वेरियस स्ट्रीम हो गया इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। अगर इसमें टेन प्लस टू है, साथ में क्या होना चाहिए, फिजिक्स होना चाहिए, मैथ होना चाहिए। चलिए इसके लिए आप क्या-क्या सेलेक्ट कर सकते हैं ट्रेड में, आप इलेक्ट्रीशियन सेलेक्ट कर सकते हैं, इंस्ट्रूमेंट मशीन सेलेक्ट कर सकते हैं, wire and winder armature select कर सकते हैं, refrigerator and air conditioner machine, ये सब आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और जैसे किसी का सपोज मान टेन प्लस टू है, फिजिक्स और मैथ है, तो वो इलेक्ट्रीशियन सेलेक्ट कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स सेलेक्ट कर सकते हैं, मशीन सेलेक्ट कर सकते हैं, वायरमैन, ये आपको सेलेक्ट करना होगा। अगर ये सब सेलेक्ट करते हैं तो आपको ट्रेड में जो 75 नंबर का क्वेश्चन आएगा वो आपको जो है यहीं से आपको क्वेश्चन आएगा, ठीक है। अगर नेक्स्ट आगे हम सब देखते हैं, नेक्स्ट आगे हम सब देखते हैं, उसके बाद जो है आपका देखिए ये हो गया, इतना तो आपका ओवरव्यू हो गया कि आपको ये सब ट्रेड सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद अगर हम, इसके बाद अगर हम बात करें, उसके बाद तो देखिए नेगेटिव मार्किंग अगर हम बात करें, ये जो आपका एग्जाम होगा CBT first and second CBT stage, इसमें नेगेटिव मार्किंग है। कितना नेगेटिव मार्किंग है, वन थर्ड आपका रहेगा नेगेटिव मार्किंग। चलिए उसके बाद है इसमें आपको क्या करना है, अच्छे तरीके से जुड़ जाना है। कहाँ से जुड़ना है, railway धाम पटना के ऑनलाइन पोर्टल से। ये आपका क्राइटेरिया कुछ इस तरीके से है। नेक्स्ट आगे हम सब देखते हैं, नेक्स्ट आगे है आपका ये है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का ये आपका सिलेबस।
Electrician trade, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है। जो कि अगर हम बात करें इलेक्ट्रिसिटी का, तो इलेक्ट्रिसिटी से हम पूरे और चारों ओर घिरे हुए हैं। सपोज हमको कोई भी चीज़ इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट को यूज करना है, उसके इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, उसी से रिलेटेड आपको जो है ये आपको, अ, पढ़ने के लिए मिलेगा, जो कि बहुत ही सिंपल है। अगर आप अच्छे तरीके से जुड़ जाते हैं तो यहाँ से कंफर्म रहिए कि आप यहाँ से अगर जितना स्टूडेंट जुड़ते हैं, ये कंफर्म है कि आप यहाँ से आपका एक भी स्टूडेंट यहाँ से फेल नहीं होइएगा और अच्छे नंबर से पास हो जाइएगा। इसीलिए आपको क्या करना है, ये लेंदी, ये दूसरे जगह अगर देखते हैं तो ये बहुत सारा कहीं कहीं पे आपको बारह महीना का कोर्स होता है, कहीं पे आठ महीने का। यहाँ से प्रॉपर वे में हम सब देखते जाएंगे। जैसे एक टॉपिक खत्म हुआ, उससे रिलेटेड आपका railway में कितना क्वेश्चन पूछा गया उसको वन बाय वन करके डिस्कस करते जाएंगे। चलिए पहला अगर हम बात करें, देखिए क्या है, व्यावसायिक सुरक्षा एवं स्वास्थ्य। ये आपका optional safety and health purpose में इसका क्या इंपॉर्टेंस है, इसके बारे में हम वन बाय वन पढ़ेंगे। ये आपका पहला हो गया। दूसरा जो दिया गया है, दूसरा है विद्युत, विद्युत कार्य के लिए औजार, टूल्स फॉर इलेक्ट्रीशियन। अगर कोई इलेक्ट्रीशियन है उसको क्या-क्या इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट चाहिए, कोई भी चीज़ अगर यदि रिपेयर करना है तो उसको इंस्ट्रूमेंट चाहिए, उस इंस्ट्रूमेंट के बारे में हम सब वन बाय वन करके पढ़ेंगे। टूल्स फॉर एन इलेक्ट्रीशियन। उसके बाद है basic electricity. Suppose that electricity, electricity कैसे जनरेट होता है, एक जगह से दूसरे जगह हम कैसे ट्रांसफ़र करते हैं, उसके बारे में हम सब पढ़ेंगे। जब हम सब इलेक्ट्रिसिटी स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले किसके बारे में पढ़ेंगे, electron, proton, neutron, basic term क्या होता है, टर्मिनोलॉजी। अगर उसको आप अच्छे तरीके से समझ लेते हैं तो यहाँ से अगर ये जो आपका है प्रारंभिक विद्युत, बेसिक इलेक्ट्रिसिटी, यहाँ से आपका एग्जाम में कम से कम पाँच से दस क्वेश्चन कंफर्म है कि यहाँ से आपका आता ही आता है, जो बहुत ही सिंपल होता है। आप अगर अच्छे से जुड़े हुए रहिएगा तो आप अच्छे से इसको कर लीजिएगा। चलिए उसके बाद आपका है चालक, अचालक, अर्धचालक एवं विद्युत केबल्स। इसमें हम सब कंडक्टर के बारे में पढ़ेंगे। किसके बारे में? कंडक्टर क्या होता है, सेमी कंडक्टर क्या होता है, इंसुलेटर क्या होता है एंड के इलेक्ट्रिक केबल्स क्या होता है। अगर हम कंडक्टर की बात करें, कंडक्टर वो होता है जो इलेक्ट्रिसिटी को आसानी से फ्लो करने दे, जैसे एल्युमिनियम हो गया, कॉपर हो गया, सिल्वर हो गया, ये सब कंडक्टर में आता है। उसके बाद अर्धचालक, जब ये आपका सेमीकंडक्टर में पढ़ेंगे तो सेमीकंडक्टर वो प्रॉपर्टीज होता है जो मेट, जो कंडक्टर के तरह भी बिहेव करे, जो इंसुलेटर के भी तरह बिहेव करे, वो आपका किस में आ जाएगा, सेमीकंडक्टर। जैसे सिलिकॉन, जर्मेनियम, ये सब जब हम सिलेबस स्टार्ट करेंगे तो one by one by one करके देखेंगे।
उसके बाद है इंसुलेटर। इंसुलेटर क्या होता है? जैसे आप सब आप अपने घर सब में देखेंगे वायर होता है, वायर के ऊपर पे क्या रहता है? प्लास्टिक का कवर क्या हो रहता है, क्यों रहता है? इससे जो है आपका <clears throat> उससे इलेक्ट्रिक शॉक ना लगे, उससे बचाने के लिए हम सब इसका यूज करते हैं। और केबल पढ़ेंगे, केबल जो बहुत सारा टाइप्स का होता है, जैसे वायरिंग का है तो उसका अलग केबल होगा, अगर कोई <clears throat> जैसे, ए, कहीं आपका मैन्युफैक्चरिंग करना है वहाँ पे अलग होगा, होम के लिए वायरिंग करना है तो उसके लिए अलग होगा, उसका टाइप्स वन बाय वन करके हम सब देखेंगे। चलिए ये सब आपका हो गया। पहला में है व्यावसायिक सुरक्षा एवं स्वास्थ्य, जिसको हम बोलते हैं ऑप्शनल सेफ्टी एंड हेल्थ। उसके बाद दूसरा है विद्युत के लिए औजार, टूल्स फॉर एन Electrician. उसके बाद है बेसिक इलेक्ट्रिसिटी, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका, ये साइंस का भी काम करेगा, जो आगे आपका सी बी टी वन होगा उसमें भी, सी बी टी टू होगा उसमें। उसके बाद देखिए कंडक्टर, उसके बाद है चालक, अचालक, अर्धचालक एवं विद्युत cables, conductor, semiconductor, insulator and cables, ये सब हम वन बाय वन करके देखेंगे। चलिए नेक्स्ट आगे हम सबका है नेक्स्ट सोल्डरिंग, दृश्य धारा सिद्धांत। इसमें हम सब सोल्डरिंग के बारे में पढ़ेंगे। सोल्डरिंग क्या होता है? जैसे आयरन है उस पर हमको गोल्ड का लेयर चढ़ा देना है, या अगर दूसरा मटेरियल है उस पर दूसरा का किसी पे दूसरे पे हम जो, अ, सोल्डरिंग कर देते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। अगर किसी को कनेक्ट करना है उसके लिए जो हम सोल्डरिंग करते हैं उसके बारे में वन बाय वन करके देखेंगे। चलिए उसके बाद है विद्युत सहायक सामग्री, जिसको हम इलेक्ट्रिकल एसेसरीज सीरीज के नाम से जानते हैं। इलेक्ट्रिकल एसेसरीज ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सामग्री के बारे में बताता है। उसके बाद है electrochemical effect and chemical cell. इसमें हम सब सेल के बारे में पढ़ेंगे। जैसे बैटरी हो गया, बैटरी आपका कितने तरह का होता है, एक होता है प्राइमरी, दूसरा होता है सेकेंडरी। उसमें हम क्या फ्यूल की तरह यूज करते हैं, उसमें कैसे केमिकल एनर्जी इफेक्ट के फॉर्म में ये वर्क करता है, उसके बारे में हम वन बाय वन करके देखेंगे। इसीलिए आपको पेशेंस रखना है, आपको प्रॉपर क्लास में अटेंड करना है। अगर क्लास अटेंड करते हैं तो आपका यहाँ से अच्छे तरीके से बेसिक आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, बेसिक हो जाएगा। धीरे धीरे हम सब क्वेश्चन करेंगे, वो भी सॉल्व होने लगेगा। चलिए नेक्स्ट आगे हम सब बात करेंगे। आगे आपका है चुंबकत्व, उसके बाद विद्युत चुंबकत्व, मैग्नेटिज्म एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। ये जो है my dear student, ये आपका ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, इसको जो है इलेक्-, इलेक्ट्रिकल का रीड माना जाता है। अगर इसको आप समझ जाते हैं तो यहाँ से मोटर आपको समझ में आ जाएगा। मोटर, जनरेटर, ट्रांसफार्मर, ये बहुत ही अच्छे इंस्ट्रूमेंट है। यहाँ से क्वेश्चन आपका नेसेसरी रहता ही रहता है। इस पे बहुत सारा आपका इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट बेस्ड ऑन रहता है। उसके बाद है प्रत्यावर्ती धारा सिद्धांत, जिसको हम सब बोलते हैं अल्टरनेटिंग करंट। अगर सिंपल वे में कहें तो आपका दो तरह का करंट होता है, एक होता है अल्टरनेटिंग करंट, दूसरा होता है डायरेक्ट करंट। अल्टरनेटिंग करंट वो होता है जो समय के साथ अपना क्या करे, फ्लक्चुएशन को करे। जैसे इंडिया में अगर बात करें तो 50 हर्ट्ज यूज करते हैं। अगर डायरेक्ट करंट की बात करें उसमें फ्रीक्वेंसी क्या होता है, जीरो होता है। चलिए, इंडिया जितना भी है ज़्यादातर इंस्ट्रूमेंट जो है आपका किस पे डिजाइन होता है, इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट पे डिजाइन होता है। ये आपका हो गया कितना, 5 में है सोल्डरिंग, 6 में है विद्युत सहायक राशियाँ इलेक्ट्रिकल एसेसरीज, 7 में है electrochemical effect and chemical cell, 8 में है चुंबकत्व एवं विद्युत चुंबकत्व, मैग्नेटिज्म एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। इसके जब हम ये स्टार्ट करेंगे तो इसमें हम मैग्नेट के बारे में पढ़ेंगे, मैग्नेट कैसे बनाया जाता है, मैग्नेट कितने टाइप्स के होते हैं, वन बाय वन करके देखेंगे। उसके बाद है alternating current and theory. Alternating current कैसे जनरेट होता है, वो कैसे जो है उसका, अ, करंट का वेव फॉर्म क्या होता है, वोल्टेज का वेव फॉर्म क्या होता है, पावर का वेव फॉर्म क्या होता है, इस तरीके से वन बाय वन करके देखेंगे। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है अर्थिंग। ये भी आपका प्रोटेक्टिंग डिवाइस है। अर्थिंग क्यों करते हैं? जब अगर कोई आपका डिवाइस है उसके ऊपर से अगर करंट सर्कुलेट करने लगे तो वो क्या हो जाएगा, ह्यूमन बींग्स के लिए हार्मफुल हो जाएगा। उस हार्मफुल से बचने के लिए हम सब अर्थिंग कर देते हैं। अर्थिंग इसीलिए करते हैं जो एक्स्ट्रा करंट फ्लो होता है वो ग्राउंड हो जाए। ये हम सबको पढ़ना है। भूमि संयोजन जिसको हम अर्थिंग बोलते हैं, अर्थिंग में पढ़ेंगे। उसके बाद है बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स। बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स में हम सब सेमीकंडक्टर में सेमीकंडक्टर के बारे में पढ़ेंगे। सेमीकंडक्टर में आपका पी टाइप सेमीकंडक्टर क्या होता है, एन टाइप सेमीकंडक्टर क्या होता है, डायोड क्या होता है, ट्रांजिस्टर क्या होता है, एम्पलीफायर क्या होता है, सबको वन बाय वन करके पढ़ेंगे। देखिए ये सब रिलेटेड है। जैसे हो गया दृष्टकारी रेक्टिफायर। रेक्टिफायर इंस्ट्रूमेंट है जो क्या करता है, एक सिग्नल को दूसरे सिग्नल में कन्वर्ट करने का काम करता है। चलिए उसके बाद है ट्रांजिस्टर। ट्रांजिस्टर भी आपका इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट है। उसके बाद एम्पलीफायर के बारे में पढ़ेंगे, ऑसिलेटर्स के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद विशिष्ट ठोस अवस्था युक्तियां, जैसे specific, specific solid state device. Solid state device में फेट क्या होता है, मॉसफेट क्या होता है, जे एफ, जेफेट क्या होता है, सब के बारे में वन बाय वन करके पढ़ेंगे। जैसे जैसे आपका चैप्टर होते जाएगा उसका साथ साथ क्वेश्चन लगाते जाएंगे। क्वेश्चन लगाते जाएंगे तो क्या होगा, हमको एक आइडिया मिल जाएगा कि कहाँ से क्वेश्चन आपका बार बार आ रहा है। चलिए नेक्स्ट आगे देखिए। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक अगर हम बात करें तो उसके बाद है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स। जब हम डिजि-, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स को देखते हैं तो इसमें आपको नंबर सिस्टम के बारे में पढ़ना होता है। नंबर सिस्टम में जैसे मैथ में पढ़ते हैं वो अलग होता है, लेकिन डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स में हम सब पढ़ते हैं बाइनरी नंबर, डेसिमल नंबर, बाइनरी नंबर पढ़ते हैं। उसके बाद आपका हेक्सा नंबर क्या होता है, ऑक्टल नंबर क्या होता है, डेसिमल नंबर क्या होता है, सबको वन बाय वन करके देखेंगे। जब बाइनरी की अगर हम बात करें, बाइनरी में हम दो डिजिट यूज करते हैं, एक होता है जीरो, दूसरा होता है वन। उसी तरीके से हम डेसिमल को भी देखेंगे, ऑक्टल को भी देखेंगे, हेक्सा को भी देखेंगे। उसके बाद है वायरिंग। वायरिंग जैसे देखते होंगे, घर में वायरिंग करते हैं इलेक्ट्रिसिटी के लिए। जैसे आपका कोई भी कारखाना हो गया, कोई भी इंस्ट्रूमेंट हो गया, वहाँ पे हम सब क्या करते हैं, इंस्ट्रूमेंट अच्छे तरीके से प्रॉपर वे में वर्क करे, उसके लिए हम हमारा क्या होना चाहिए, प्रॉपर वे में इलेक्ट्रिकल वायरिंग होना चाहिए। अगर इलेक्ट्रिकल वायरिंग में कहीं भी फॉल्ट हो जाएगा तो क्या होगा, वो आपका अच्छे तरीके से इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट प्रॉपरली वे में वर्क नहीं करेगा। वर्क नहीं करेगा तो उसके लिए क्या चाहिए, उसके लिए वेल डिजाइन इलेक्ट्रिकल वायरिंग होना चाहिए। नेक्स्ट उसके बाद हम सब देखिए आ ही गया डायरेक्ट करंट जनरेटर पढ़ेंगे, डीसी जनरेटर। ये कब आपको अच्छे तरीके से वन बाय वन समझ आएगा, जब आप मैग्नेटिज्म एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म को अच्छे तरीके से समझिएगा, उसके टर्मिनोलॉजी को समझिएगा, फ्लक्स क्या होता है, फ्लक्स क्या होता है, मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी क्या होता है, सबको वन बाय वन स्टार्ट करेंगे। बी एच कर्व इसके बारे में बताएंगे आपको अच्छे तरीके से, इतना स्ट्रेंथ हो जाएगा कि आप आईटीआई लेवल पे अच्छा से अच्छा पास कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट, उसके बाद जब जनरेटर पढ़ लेंगे तो उसके बाद क्या पढ़ेंगे, मोटर के बारे में पढ़ेंगे। ये दोनों का प्रिंसिपल सेम है, लेकिन कंस्ट्रक्शन में थोड़ा मोड़ा डिफरेंट होता है। चलिए उसके बाद है ट्रांसफार्मर। आप सभी देखते होंगे बहुत सारा सप्लाई जो आपका 11 केवी आता है, 11 केवी से स्टेप डाउन करके उसको हम घर सब में कितना यूज करते हैं। वो जो ट्रांसफार्मर होता है, ट्रांसफार्मर कैसे वर्क होता है, कैसे वर्क करता है, इसका इक्वेशन क्या होता है, वन बाय वन करके इसको हम पढ़ेंगे। पूछ लेता है कभी-कभी सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लेता है, transformer is a dash device, तो क्या हो जाएगा, transformer is a static device. क्यों? क्योंकि ट्रांसफार्मर में कोई मूवेबल पार्ट नहीं होता है। वो क्या करता है, हाई वोल्टेज या करंट को लो वोल्टेज में क्या कर देता है, कन्वर्ट कर देता है। अगर ट्रांसफार्मर का टाइप्स की बात करें तो ट्रांसफार्मर दो तरह का होता है, step down transformer, step up transformer. ये सब बनावट की बात है। जब आपका ट्रांसफार्मर स्टार्ट होगा तो वन बाय वन करके इसको देखेंगे, साथ साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी लगाते जाएंगे। चलिए उसके बाद है इलेक्ट्रिकल मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट। सपोज that आपके घर में बल्ब लगा हुआ है, फैन लगा हुआ है, वॉशिंग मशीन लगा हुआ है, आप कैसे मेजर कीजिएगा कि आपका कितना करंट ये लोड, कितना लोड आपका जो है घर में आ रहा है। उसके लिए कुछ इंस्ट्रूमेंट बनाया गया है, बहुत सारा इंस्ट्रूमेंट है, उसका जो हम वन बाय वन करके पढ़ेंगे। जैसे वोल्ट मीटर हो गया, आ मीटर हो गया, ओम मीटर हो गया, वाट मीटर हो गया, इसको हम सब वन बाय वन करके पढ़ेंगे। एनर्जी मीटर हो गया। चलिए नेक्स्ट के अगर हम बात करें नेक्स्ट हम सबका है थ्री फेज इंडक्शन मोटर, इसमें भी हम सब देखेंगे उसी तरीके से, जिस तरीके से थ्री फेज इंडक्शन मोटर है तो उसकी उसी तरीके से आपका हो जाएगा सिंगल फेज इंडक्शन मोटर। इसमें भी इसका टाइप्स देखेंगे, किसका क्या फंक्शन है, कहाँ यूज करते हैं, वन बाय वन करके इसको हम सब देखेंगे। उसके बाद है अल्टरनेटर, अल्टरनेटर को देखेंगे। अल्टरनेटर के बाद है सिंक्रोनस मोटर। ये सब जो है ये आपका जैसे सिंगल फेज इंडक्शन मोटर हो गया, थ्री फेज इंडक्शन मोटर हो गया। इसमें स्पीड निकालने के लिए फार्मूला आता है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़े होंगे एन एस बराबर एक फार्मूला होता है 120 एफ बाय पी। इसमें एफ क्या होता है, फ्रीक्वेंसी, पी, पी क्या होता है, number of poles, N S क्या होता है, ये आपका स्पीड, सिंक्रोनस स्पीड होता है। अगर हम सिंक्रोनस मोटर की बात करें, सिंक्रोनस मोटर एक कांस्टेंट स्पीड मोटर होता है जिसमें आपका रोटेशनल स्पीड जितना होता है उतना ही आपका क्या होता है, उतना ही आपका होता है सिंक्रोनस स्पीड। अगर N S minus N R बात करें किसके लिए, सिंक्रोनस मोटर के लिए, क्या हो जाता है, जीरो होता है। कैसे ये काम करता है, किस प्रिंसिपल पे काम करता है, उसको हम पढ़ेंगे कब, जब आपका स्टार्ट हो जाएगा सिंक्रोनस मोटर तब। इसमें दो ग्राफ आता है, एक होता है बी, वी कर्व, दूसरा होता है इन्वर्टेड वी कर्व, उसको भी हम सब देखेंगे। चलिए उसके बाद है कन्वर्टर्स। कन्वर्टर्स क्या करता है, एक सिग्नल को दूसरे सिग्नल में ट्रांस-, ट्रांसफर करने का काम करता है, उसको भी हम सब देखेंगे। चलिए उसके बाद है DC machine and short transformer winding. Transformer में जो वाइंडिंग करते हैं, प्राइमरी वाइंडिंग, सेकेंडरी वाइंडिंग, एक और आगे जा करके हम सब टर्सरी वाइंडिंग का यूज करते हैं। वो कैसे यूज करेंगे, वो कैसे प्रॉपरली वे में वर्क करेगा, उसको हम सब देखेंगे। चलिए नेक्स्ट, देखिए ये 23 हो गया, 24 में आपका है सिंगल फेज इंडक्शन मोटर, 25 में है अल्टरनेटर, 26 में है सिंक्रोनस मोटर, 27 में है कन्वर्टर्स और 28 में है DC machine and short transformer winding. Next, next की अगर हम बात करें, नेक्स्ट है आपका AC machine winding. AC machine winding हम यूज करते हैं, उसमें आर्मेचर वाइंडिंग क्या होता है, कम्यूटेटर वाइंडिंग क्या होता है, फील्ड वाइंडिंग क्या होता है, पोल क्या होता है, स्लॉट क्या होता है, वन बाय वन हम जब ये स्टार्ट करेंगे एसी मशीन तो उसको देखेंगे। चलिए नेक्स्ट है इल्यूमिनेशन। इल्यूमिनेशन ये आपका लाइट, लाइट फेनोमेना पे ये आपका डिपेंड करता है इल्यूमिनेशन, उसके बारे में पढ़ेंगे। अगर जैसे लाइट जो है आपका इंटेंसिटी आता है वो कैसे आपका जो है फ्लक्चुएशन को प्रोवाइड कराता है, उसके बारे में हम सब देखेंगे। नेक्स्ट आगे है इंडस्ट्रियल वायरिंग। बहुत सारा इंडस्ट्रीज है, इंडस्ट्रीज जो लगता है उसके लिए कैसा वायरिंग होना चाहिए। जैसे होम है, होम के लिए अलग वायरिंग होता है, इंडस्ट्रीज के लिए अलग वायरिंग होता है, इसका कितने टाइप्स का वायरिंग होता है सब वन बाय वन करके देखेंगे। चलिए नेक्स्ट है भवन वायरिंग लेआउट। जैसे हाउस वायरिंग हो गया, लेआउट इसमें देखेंगे।
वायरिंग भी बहुत सारे टाइप्स का होता है। जब ये वायरिंग स्टार्ट करेंगे तो उस वे में हम सब पढ़ेंगे, अच्छे वे में पढ़ेंगे, प्रॉपरली वे में पढ़ेंगे, आपको टेंशन नहीं लेना है। वन बाय वन करके आप सबका बहुत डिमांड हो रहा था कि सर इलेक्ट्रिशियन का बैच कब से स्टार्ट होगा, इलेक्ट्रिशियन का ये आज हम सब ओवरव्यू देख रहे हैं। किसका? आज हम सब इलेक्ट्रिशियन का वन बाय वन करके सिलेबस सिलसिलेवार से देख रहे हैं। इसमें हम सब देखिए इल्यूमिनेशन देख लिए क्या होता है, उसके बाद है इंडस्ट्रियल वायरिंग, हाउस वायरिंग, उसके बाद है मशीन नियंत्रक पट। ये जो है मशीन कंट्रोल पैनल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जितना भी आपका इंस्ट्रूमेंट लगा हुआ है उसको कंट्रोल करने के लिए एक क्या होता है, कंट्रोल पैनल होता है। वो अगर सपोज मान के चलिए अगर आपको कंप्यूटर को अगर कंट्रोल करना है तो कंप्यूटर का अलग पैनल होगा। अगर हम इलेक्ट्रिकल मशीन को अगर कंट्रोल कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा, <clears throat> मशीन कंट्रोल पैनल। अगर हम पावर सिस्टम को कंट्रोल करेंगे तो क्या हो जाएगा, पावर सिस्टम कंट्रोल पैनल। वो डिपेंड करेगा आप किस चीज को कंट्रोल कर रहे हैं। चलिए उसी तरीके से है <clears throat> डोमेस्टिक, डोमेस्टिक इलेक्ट्रिकल अप्लायंस। हम सब जो घर में यूज करते हैं उपकरण वो क्या-क्या है, जैसे आपका हीटर कैसे काम करता है, जैसे आपका आयरन कैसे काम करता है, ये सब किस इफेक्ट पे काम करता है, ये सब के बारे में हम सब पढ़ेंगे कब, जब आपका डोमेस्टिक इलेक्ट्रिकल अप्लायंस स्टार्ट करेंगे तो। चलिए नेक्स्ट टॉपिक जो है आपका, नेक्स्ट है विद्युत शक्ति उत्पादन, इलेक्ट्रिकल पावर। इलेक्ट्रिकल पावर को हम कैसे जनरेट करते हैं, उसको हम कैसे यूज में लाते हैं। ज-, अगर सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लेगा कि इंडिया में जो पावर, पावर जनरेट किया जाता है कितना केवी पे होता है, 11 केवी कि 30 केवी, जैसे क्वेश्चन ऑप्शन है एक में, जैसे अगर दे देगा 11 केवी, उसके बाद बी में अगर दे देगा 33 केवी, सी में हो जाएगा बोथ, बोथ, डी में आपका हो जाएगा none of these, none of these. My dear साथियों, अगर इंडिया में बात करें किया जाए कि इलेक्ट्रिकल पावर कितने पे जनरेट किया जाता है, जनरेटिंग स्टेशन वो आपका कितना पे है, 11 केवी पे है। अगर एडवांस कंट्री की बात करें वहाँ पे 33 केवी पे इलेक्ट्रिकल को जनरेट किया जाता है। जैसे कि अभी जस्ट हम सब देखें ट्रांसफार्मर टू टाइप्स का होता है, एक होता है स्टेप डाउन, दूसरा होता है स्टेप अप। हम तो 11 केवी जनरेट करते हैं, उसको 11 केवी को क्या करते हैं, उसको हाई कर देते हैं, कितना पे हमको जितना रिक्वायरमेंट होगा उस पे आप रिक्वायर कर सकते हैं। लेकिन जनरेटिंग वोल्टेज जो इंडिया में है वो कितना है, 11 केवी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
सिंपल है, आगे जब ये सब स्टार्ट करेंगे और अच्छे से समझ में आएगा। जब आप पावर को जनरेट कर लीजिएगा तो क्या कीजिएगा, उसको तो स्टोर करके रख नहीं सकते हैं, इसीलिए उसको क्या चाहिए, जब आप पावर को जनरेट कर लिए तो उस पावर को ट्रांसमिट करना भी पड़ेगा। ट्रांसमिट, जैसे पटना में पावर जनरेट हुआ, आपको अगर गया में भेजना है तो वहां से क्या चाहिए, एक ट्रांसमिशन लाइन चाहिए। ट्रांसमिशन लाइन जब हम पढ़ेंगे, ट्रांसमिशन लाइन का क्या-क्या पैरामीटर होता है, आर एल सी जी होता है, इस सब को वन बाय वन करके पढ़ेंगे। देखिए नेक्स्ट चैप्टर जो है इ-, इसी से कनेक्ट है, इलेक्ट्रिकल पावर एंड ट्रांसमिशन। आ-, आप कैसे ट्रांसमिशन कर सकते हैं, ट्रांसमिशन के लिए उसका कॉस्ट क्या होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप जितना का जनरेट कर रहे हैं उससे ज़्यादा कॉस्ट लग जाए किसमें, डिस्ट्रीब्यूट करने में यानी ट्रांसमिट करने में, तो आपको बेनिफिट होगा नहीं होगा, उससे क्या हो जाएगा, लॉस लग जाएगा। आपको कितना कम से कम इंस्ट्रूमेंट में आप पावर को सप्लाई दे सकते हैं, किसको, कंज्यूमर को, जिससे आपको बेनिफिट हो सके। चलिए नेक्स्ट, उसके बाद हम सब पढ़ेंगे जब पावर सप्लाई आपके घर तक आ जाएगा, अगर उसके कनेक्शन की बात करें, वो कनेक्शन भी आपका दो तरह का हो सकता है। एक हो जाएगा जब ओवरहेड लाइन, जब पोल के द्वारा, ओवरहेड के द्वारा हम ट्रांसमिट करें, ट्रांसमिट करेंगे, उसको हम बोलेंगे ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन। जब जमीन के अंदर से होकर के पाइप के द्वारा हम सप्लाई को भेजते हैं, वो आपका होता है अंडरग्राउंड केबल। इंडिया में पूछेगा अंडरग्राउंड केबल में कितना केवी तक सप्लाई को भेजते हैं, तो हम 66 केवी, 66 केवी तक जो है ये वोल्टेज को अंडरग्राउंड केबल के द्वारा भेजते हैं। और सपोज that यहाँ से एक दो क्वेश्चन और बन जा रहा है कि इंडिया में जो है हाई वोल्टेज हम कितना जनरेट करते हैं, तो इंडिया की अगर बात करें तो 400, इंडिया में जनरेटिंग वोल्टेज हाई वोल्टेज जो होता है, high, high generating voltage, high transmitting voltage, voltage ये कितना है, ये आपका 400, 400 केवी है। अगर जनरेटिंग वोल्टेज की हम बात करें ये कितना है, 765 केवी इंडिया में हाई जनरेटिंग वोल्टेज आपका। ये भी दो बहुत बार क्वेश्चन पूछ लिया गया है कि इंडिया में हाई वोल्टेज कितना पे जनरेट किया जा रहा है, तो इले 400 केवी।
उसके बाद हाईएस्ट जनरेटिंग वोल्टेज पूछेगा तो कितना क्या जा रहा है, वो से, 765 केवी। ये बहुत बार क्वेश्चन, छोटा-छोटा क्वेश्चन है, आप अगर अच्छे तरीके से जुड़ेंगे आपको लगेगा कि नहीं कि यहाँ टेक्निकल इतना हार्ड है, आपको बहुत सिंपल वे में आपको पढ़ाया जाएगा। इसीलिए कमर कस लीजिए, आज से ही प्रण कर लीजिए कि railwaydhampatna में ज्वाइन करना है और यहाँ से आपका इलेक्ट्रीशियन को वन बाय वन करके पढ़ेंगे। चाहे आप, अ, टेन प्लस टू कर किए हैं, फिजिक्स और मैथ है, वो भी आप इलेक्ट्रि-, इलेक्ट्रीशियन सेलेक्ट करके अच्छे वे में, टेंशन नहीं लेना है और सिंपल वे में पेशेंस रखना है। यहाँ से आपको वन बाय वन आपको कराया जाएगा। अगर नेक्स्ट अगर हम बात करें, देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका है पावर डिस्ट्रीब्यूशन। ये पावर, इलेक्ट्रिकल पावर ट्रांसमिशन क्या करता है, ये आपके घर तक पहुंचा दिया। जैसे आपका ट्रांसफार्मर तक पहुंचा दिया, ट्रांसफार्मर से 11 केवी तक आता है, 11 केवी को हम फिर चेंज कर देते हैं 440 वोल्ट में, वो आपके घर में लाइन आता है। इस तरीके से थ्री फेज लाइन आता है। अगर किसी को घर लेना है तो वहाँ पे देखिए किसी से लेना, अगर कस्टमर को लेना है तो एक सप्लाई इधर से एक ग्राउंड से लेते हैं, दोनों यूज करते हैं घर में, ये सब हम यूज करते हैं। चलिए उसके बाद जो है इलेक्ट्रिकल पावर डिस्ट्रीब्यूशन, ये कंज्यूमर के लिए होता है। कंज्यूमर एंड पे जो लगा हुआ रहता है, किसी को थ्री फेज चाहिए, किसी को सिंगल फेज चाहिए, वो कहाँ से लेगा, कंज्यूमर एंड से लेगा। जब हम स्टार्ट करेंगे पावर डिस्ट्रीब्यूशन तो वो हम सब पढ़ेंगे। पावर डिस्ट्रीब्यूशन में फीडर क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, वन बाय वन करके हम सब पढ़ेंगे। <clears throat> इसी में वोल्टेज का फ्लक्चुएशन कितना होना चाहिए, फ्रीक्वेंसी का चेंज कितना होना चाहिए। अगर इंडिया में पूछेगा फ्रीक्वेंसी का चेंज प्लस माइनस थ्री परसेंट होना चाहिए, वोल्टेज का चेंज कितना हो जाए, होना, होना चाहिए तो वो सिक्स परसेंट होना चाहिए। चलिए ये तो आपका सिलेबस हो गया। क्या क्या देखें अभी, इलेक्ट्रिकल पावर, इलेक्ट्रिकल पावर को हम कैसे जनरेट कर सकते हैं, जब पावर जनरेट कर दिए तो हम उस पावर को कैसे ट्रांसमिट कर सकते हैं, पावर ग्रिड तक ला सकते हैं। उसके बाद पावर ग्रिड से सब स्टेशन, उसके बाद हम सब पढ़े, उसके बाद कैसे हम भेज सकते हैं, अंडरग्राउंड भी भेज सकते हैं, ओवरहेड लाइंस के द्वारा भी हम पावर को सप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अंडरग्राउंड केबल, उसके बाद हम सब पढ़े पावर डिस्ट्रीब्यूशन। पावर डिस्ट्रीब्यूशन ये कंज्यूमर एंड का ये है। उसके बाद नेक्स्ट आगे हम सब देखते हैं, नेक्स्ट आगे हम सबका है देखिए वे-, वैद्युतिक मशीनों का गति नियंत्रण। जितना भी इंस्ट्रूमेंट लगा हुआ है उसके स्पीड को हम कैसे रेगुलेट कर सकते हैं जो हम सब के लिए फेवरेबल हो। ऐसा नहीं कि उसको चलना चाहिए 3000 आरपीएम में, वो चलने लगे 5000 आरपीएम पे, क्या होगा, उसका जितना भी पार्ट्स होगा क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। वो क्या करेगा, डिस्ट्रॉय हो सकता है। हम सब के लिए क्या होगा, वो हाँ, हेल्पफुल नहीं होगा, होगा हेल्पफुल। एक होता है डिजायरेबल, एक होता है अनडिजायरेबल, वो अनडिजायरेबल हो जाएगा। जो ऐसा हो जैसे फैन है वो इस तरीके से चले, हम सबको कोई हेल्प हार्मफुल इफेक्ट प्रोड्यूस ना करे।
इस सब के बारे में हम सब पढ़ेंगे। Speed control and maintenance of electrical machine, electrical machine को हम कैसे कंट्रोल करके अच्छे वे में रेगुलेट करा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट आगे है आपका इलेक्ट्रॉनिक्स थ्योरी एवं संचार। ये आपका इलेक्ट्रॉनिक्स पेपर है। जब आपका सेमीकंडक्टर सबके बारे में पढ़ेंगे, सेमीकंडक्टर हो गया, बीजीटी हो गया, एफईटी हो गया, मॉसफेट हो गया, उसी के दौरान हम सब इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी एंड कम्युनिकेशन पढ़ेंगे। ये सिग्नल से रिलेटेड है, किससे संबंधित है? सिग्नल से संबंधित है, उसको वन बाय वन करके पढ़ेंगे। उसके बाद लास्ट टॉपिक आपका है कंप्यूटर, जो कि समान भाषा में सब कोई ये आप पढ़े होंगे। कंप्यूटर, कंप्यूटर का क्या पार्ट्स होता है, सीपीयू क्या काम करता है, मॉनिटर क्या काम करता है, वन बाय वन इतना हो जाने के बाद माय डियर साथियों, उसके बाद हम सब जैसे आपका ये चैप्टर जैसे खत्म हो जाएगा, उसके बाद जितना मिसलोनियस होगा उसको वन बाय वन करके एक ओवरव्यू मास्टर Video बना करके उसमें क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा। जैसे कि अभी तक हम सब ये Syllabus डिस्कस किए, ये Syllabus आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस तरीके से आपका बहुत डिमांड हो रहा था कि सर इलेक्ट्रिक electrician का कब से स्टार्ट कर रहे हैं, कब से स्टार्ट कर रहे हैं। अब आपका वो भी टाइम आ गया कि electrician का यहाँ से Syllabus को प्रॉपर वे में डिस्कस कर चुके हैं। ये आपका जो है, ये आपका गवर्नमेंटल डाटा है, यही आपका Syllabus है किसका, electrician का। अगर यहाँ से आप स्टार्टिंग से जुड़ जाते हैं तो 90% चांस है कि आप 100% यहाँ से पास हो जाइएगा, आपको कभी डर लगेगा ही नहीं। इस अच्छे तरीके से अच्छे वे में पढ़ेंगे आपको मशीन से डर भाग जाएगा, पावर सिस्टम से डर भाग जाएगा, इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट से डर भाग जाएगा कि आपको आप आसानी से कर लीजिएगा, न्यूमेरिकल को चुटकी में उड़ा दीजिएगा। इसीलिए आपको क्या करना है, railway धाम पटना के ऑनलाइन पोर्टल से जुड़ जाना है। आप सभी जानते हैं यहाँ से प्रॉपर वे में आपको तैयारी कराया जाएगा। चलिए आज का जो सेशन है हम सब यहीं तक रखते हैं, यहीं तक रखते हैं। इसीलिए ये जो आपका चैनल है आप सबका है, हम सबके प्यार से ये सब जितना ग्रो कीजिएगा उतना अच्छा होगा। आज का सेशन हम सब यहीं तक रखते हैं। Thank you, all the best.